हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी विद अभी पर। तो दोस्तों, जैसे आप जानते हैं कि यूपी बीएड का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है उसके लिए जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो भरना स्टार्ट हो गया है और जिन लोगों ने अभी नहीं फिल किया है वो फिल कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ इसके syllabus को लेकर के, यानी कि एंट्रेंस एग्ज़ाम में जो आपके क्वेश्चन पेपर आएगा उसका पैटर्न क्या होगा, किस तरीके से मार्किंग होगी और क्या-क्या syllabus में पूछा जाएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और BEd ENTRANCE EXAM संबंधित कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। देखिएगा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो आपके एग्ज़ाम्स होने हैं, जो आपकी परीक्षा होगी उसमें आपसे जो प्रश्न है वो बहुविकल्पी टाइप के पूछे जाएँगे और इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी वन थर्ड की, ठीक है। यानी कि अगर आप तीन क्वेश्चन गलत करते हो तो आपका एक सही क्वेश्चन का मार्क भी कट जाएगा या एक बटे तीन की नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है। इसमें आपके दो पेपर होते हैं, एक ही दिन में दोनों पेपर होते हैं। फर्स्ट पेपर में आपका सामान्य ज्ञान से संबंधित प्रश्न होगा जिसमें आपका हिस्ट्री, पॉलिटी, ठीक है, और अर्थशास्त्र और भूगोल, इन सबसे संबंधित पचास क्वेश्चन होंगे और हर क्वेश्चन दो नंबर का है तो सौ अंक का ये हो जाएगा। और उसी पेपर में एक खंड बा होगा जिसमें आपको लैंग्वेज चूज़ करना होगा, किस लैंग्वेज से आपको देना है, ठीक है। जब आप परीक्षा फॉर्म भरेंगे तो वहाँ पे हिंदी इंग्लिश मीडियम रहता है और जब आपको एग्जाम में पेपर दिया जाएगा क्वेश्चन पेपर, वहाँ पर भी आपको ओ एम आर सीट में भी भरना रहता है, तो उसको सावधानी से भरिएगा। जो आपने लिया है हिंदी इंग्लिश उसी को सिलेक्ट कीजिएगा, ठीक है। तो अगर आप हिंदी को सिलेक्ट करते हैं तो हिंदी के पचास क्वेश्चन उसमें रहेंगे और अगर आप इंग्लिश करते हैं तो इंग्लिश के भी पचास क्वेश्चन रहेंगे। उनमें से आपको सिर्फ एक ही करना रहता है, चाहे हिंदी का पचास या इंग्लिश का पचास, तो उसके आपके सौ अंक होंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन का दो अंक, तो तीन घंटे का ये फर्स्ट पेपर होगा। और उसी दिन जो है आपका सेकंड मीटिंग में आपका दूसरा पेपर होगा। दूसरे पेपर में भी दो सेक्शन होते हैं पचास पचास क्वेश्चन के। पहले सेक्शन में आपसे रीजनिंग पूछी जाती है पचास नंबर की, ठीक है, सामान्य रीजनिंग होती है और सौ नंबर का क्वेश्चन होता है ये। और जो सेक्शन बी होता है उसमें आपको चूज़ करना होता है कि आप साइंस से हैं, आर्ट से हैं या कॉमर्स से हैं या फिर एग्रीकल्चर से हैं। तो जिससे भी आप रहेंगे उस विषय से संबंधित आपसे पचास क्वेश्चन पूछे जाएँगे। जैसे अगर आप आर्ट से हैं, ठीक है, यानी कि कला वर्ग से हैं, तो आप आपसे इतिहास और भूगोल, अर्थशास्त्र इस तरीके से संबंधित विषय से क्वेश्चन पूछ रहे रहेंगे उसमें। अगर आप विज्ञान से हैं तो फिर आपसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी और गणित, इन सबसे आपसे प्रश्न पूछे जाएँगे, ठीक है। इस तरीके से वाणिज्य और कृषि से भी संबंधित प्रश्न पूछे जाएँगे। तो अगर आप साइंस से हैं आपके, आपको साइंस वाला अटेम्प्ट करना है, अगर आप दूसरे से हैं तो आपको दूसरा वाला करना है। इसमें भी आपको दो सौ अंक यहाँ पे आपको मिल जाए। और देखिएगा यहाँ पे एक चीज़, जैसे कि जो विषय से संबंधित प्रश्न आने हैं उसमें इसमें लिखा हुआ है, आप लास्ट लाइन पढ़ सकते हैं कि संबंधित विषय वर्ग के सभी प्रश्न स्नातक स्तर के होंगे, ठीक है। ये चीज़ ध्यान देने वाली बात है। इसके पहले जो अभी एग्ज़ाम हुआ था, इसके पहले वाला एंट्रेंस एग्ज़ाम जो हुआ था उसमें जो भी विषय से संबंधित प्रश्न थे वो सब हाई स्कूल लेवल के ही थे ना, उससे अपर लेवल का नहीं था, ठीक है।
और यहाँ पे इस बार इसमें लिखा हुआ है कि संबंधित विषय वर्ग के सभी प्रश्न स्नातक स्तर के होंगे। तो खंड बा में, दूसरे पेपर में खंड बा में जो विषय योग्यता वाला प्रश्न है उसमें थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा, क्योंकि अगर स्नातक, अगर आप हाई स्कूल लेवल का ही तैयार करके जाएंगे तो फिर दिक्कत हो सकती है, क्योंकि इसमें लिखा है प्रश्न स्नातक स्तर के होंगे, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा आपको देखना होगा कि अगर आप कला वर्ग के हैं तो स्नातक वर्ग का है और विज्ञान वर्ग के हैं तो भी आपको स्नातक वर्ग का ही देखना है। फिलहाल जनरल जो सभी विषय के होते हैं उसको ज़रूर आप तैयार कीजिएगा और इस चीज़ का विशेष आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये आपका syllabus हो गया, मैं आपको बता दिया। और इसके आगे जो भी आपको दिक्कत आती है काउंसलिंग से लेकर के या किसी सब्जेक्ट को लेकर के जो भी आपकी समस्या होगी वो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, वो मैं आपसे आप वीडियो बना दूँगा, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.